Hello friends, C C plus plus question practice करने की सीरीज में आज का जो क्वेश्चन होगा वह है find all roots of a quadratic equation. मतलब एक Quadratic Equation का हमें सारे roots फाइंड आउट करने हैं। तो जैसा कि आपको पता है कि Quadratic Equation जो होते हैं वो इस फॉर्मेट में होते हैं, a x square plus b x plus c. तो यहाँ पे एक हमारा डिस्क्रिमिनेंट होता है, उससे हमें पता चलता है कि हमारे roots कितने आने वाले हैं, या फिर roots रियल होंगे या फिर इमेजिनरी होगा। तो उसे चेक करने के लिए क्या करते हैं, डी फाइंड आउट करते हैं। यदि डिस्क्रिमिनेंट का वैल्यू ग्रेटर देन जीरो हुआ तो हम बोल देते हैं roots रियल है एंड अनइक्वल है। ये रियल नंबर्स क्या होते हैं, इमेजिनरी नंबर्स क्या होते हैं, ये आपको पता होगा। यदि डी जीरो हो तो roots रियल होंगे एंड इक्वल होंगे, लेकिन यदि डी लेस देन जीरो हो तो roots इमेजिनरी होता है। तो सपोज आपके पास एक इक्वेशन है x square minus five x plus six equals to zero, तो इस केस में आपका जो रूट आएगा वो है x equals to two, x equals to three. यदि यहाँ पे आप कैलकुलेट करोगे तो आपका आंसर यही आएगा। तो यहाँ पे देख सकते हो दोनों वैल्यू जो है वो अलग अलग है। तो ये आपका एग्जाम्पल हो गया roots रियल एंड अनइक्वल, मतलब डी ग्रेटर देन जीरो। यदि दोनों इक्वल आता, इक्वल के लिए यहाँ पे आप ले सकते हो सिक्स एक्स, यहाँ पे ले सकते हो नाइन, तो उस केस में थ्री थ्री आएगा, तो वो हो जाएंगे आपके रियल। तो इमेजिनरी में हम लोग सिर्फ एक कंडीशन ले लेंगे कि यदि ये दोनों सेटिस्फाई नहीं होगा तो हमारा रूट जो है वो इमेजिनरी होगा। रेस्ट हम लोग ये दोनों को फाइंड आउट करेंगे। इमेजिनरी में उतना ध्यान नहीं देंगे क्योंकि वो हमारे लिए काम का नहीं है। तो देखिए रूट फाइंड आउट करने के लिए हमारे पास फॉर्मूला होता है minus b plus under root b square minus four a c upon two a. तो इसी का हम लोग यूज करने वाले हैं। जब डी ग्रेटर देन जीरो होगा तो ये हमारे रूट लगेंगे, लेकिन जब डी इक्वल टू जीरो होगा तो हम डायरेक्टली ये फॉर्मूला यूज कर लेंगे minus b upon two a. तो हम एक्चुअल में क्या करेंगे, डी का वैल्यू पहले कैलकुलेट कर लेंगे और रूट के लिए यहाँ पे डायरेक्टली फॉर्मूला एंटर कर देंगे। इमेजिनरी में आप चाहो तो ये फॉर्मूला लगा सकते हो, लेकिन इमेजिनरी केस में हम लोग सिंपली प्रिंट करवा लेंगे। तो एक फाइल क्रिएट कर लेते हैं। फाइल नेम होगा हमारा quadratic dot C P P, enter. Header file include करना है तो hash include iostream using namespace standard.
मेन मेथड लेने हैं तो int main curly bracket enter. तो देखिए यहाँ पे वेरिएबल्स कितने आएंगे आपके पास, a x square plus b x plus c, तो ए बी सी ये तो आएंगे ही, तो यहाँ पे ले लेते हैं ए बी सी, ठीक है। डिस्क्रिमिनेंट निकालने के लिए डी हो जाएगा तो वो भी ले लेते हैं डी, और रूट निकालने के लिए हम लोग लेते हैं R one comma R two, ये हमारे रूट के लिए हो जाएंगे। अब यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, यूजर को एक मैसेज देते हैं C out enter value of A B and C. हमें basically A B and C का वैल्यू एंटर करवाना है। उसके बाद सी इन में हो जाएगा A B C, three value enter हो जाएगा। डिस्क्रिमिनेंट निकालते हैं यहाँ पे, तो उसके लिए डी इक्वल्स टू क्या होते हैं बी स्क्वायर, तो b into b minus four A c, तो four into a into c, ठीक है, डिस्क्रिमिनेंट निकल जाएगा। अब यहाँ पे कंडीशन लेंगे if d greater than zero रहा, कर्ली ब्रैकेट एंटर, यहाँ पे आप चाहो तो टैब ही ले सकते हो। यदि डी ग्रेटर देन जीरो रहा तो यहाँ पे हम लोग प्रिंट करवा सकते हैं C out roots are real and unequal, E N D L कर सकते हो, यहाँ पे भी ई एन डी एल कर सकते हो। ये हो गया। अब यहाँ पे जब रियल होगा तो उस केस में यहाँ पे रूट निकालने हैं तो आर वन का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, यहाँ पे आप देख सकते हो माइनस बी प्लस, अब देखिए यहाँ पे रूट के लिए हम लोग c plus प्लस में यूज करते हैं सी मैथ, एक हेडर फाइल्स होते हैं, तो यहाँ पे हैश इंक्लूड आप लिख सकते हो सी मैथ, ठीक है। तो यहाँ से हम निकालेंगे स्क्वायर रूट को, तो एस क्यू आर टी आप डायरेक्टली यूज कर सकते हो। तो एस क्यू आर टी हो जाएगा b square minus four A c, जो कि डिस्क्रिमिनेंट का वैल्यू है, तो यहाँ पे डायरेक्टली आप लिख सकते हो S Q R T D upon two A. तो टू ए के लिए इस पूरे को ब्रैकेट में बंद करते हैं, divided by two A, two into A, यहाँ पे भी आपको ब्रैकेट में बंद करना है, ठीक है। न्यूमरेटर को भी ब्रैकेट में बंद और डिनोमिनेटर को भी। तो ये आर वन निकल गया, इसी को कॉपी कर लेते हैं, आपका आर टू निकल जाएगा। तो आर टू में कुछ नहीं करना, यहाँ पे माइनस कर देना है, ये हो गया। एल सी में यहाँ पे कर लेंगे, डी का वैल्यू यदि इक्वल्स टू जीरो रहा, कर्ली ब्रैकेट एंटर, यहाँ पे डबल इक्वल्स टू लेना पड़ता है। तो उस केस में R one equals to directly हो जाएगा हमारा, फॉर्मूला यूज कर सकते हो minus b by two a. तो यहाँ पे ये फॉर्मूला क्यों आता है, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हो डिस्क्रिमिनेंट का वैल्यू क्या हो जाता है, जीरो, मतलब इस पूरे का वैल्यू हो जाएगा जीरो, तो मतलब हमारे पास बचा minus b by two a, इसलिए दोनों का रूट इक्वल आ जाता है। तो यहाँ पे डायरेक्टली यूज कर सकते हैं minus b by two a into a. इसी को कॉपी कर लिया, कंट्रोल वी, यहाँ पे हो जाएगा आर टू। प्रिंट भी करवा सकते हो, सी आउट यहीं पे कर लिया आर वन, यहाँ पे स्पेस ले लेते हैं आर टू। स्टेटमेंट लिख सकते हो roots are R one and R two. इसी को यहाँ से कॉपी कर लिया, कंट्रोल we, तो ये हो गया। नहीं तो एल्स में हम लोग कर लेंगे roots आर इमेजिनरी। तो इसी को कॉपी कर लिया, यहाँ पे कर लेते हैं पहले। इस केस में क्या था, roots रियल होंगे और इक्वल होंगे, और यहाँ पे एल्स में डायरेक्टली प्रिंट करवा देंगे रूट जो है वो इमेजिनरी है। ये हमारा हो गया है, हमने कुछ नहीं किया, वेरिएबल डिक्लेयर कर लिए हैं, यूजर को मैसेज दिया है, ए बी सी का वैल्यू एंटर करवाया है, यहाँ पे डिस्क्रिमिनेंट निकाला b square minus four a c, d greater than zero रहा तो roots रियल होंगे, अनइक्वल होंगे। यहाँ पे रूट निकाल लिया जो हमारे पास फॉर्मूला होता है, ये आर टू हो जाएगा। तो minus b plus square root d upon two a, यहाँ पे माइनस के साथ आएगा। उसके बाद इक्वल के केस में ये हो जाएगा फॉर्मूला, क्योंकि दोनों इक्वल हो जाएंगे। R one and R two print करवा लिया और एल्स में कर दिया roots आर इमेजिनरी। आप चाहो तो ये फॉर्मूला लगा सकते हो, लेकिन हम उसमें नहीं जा रहे, कुछ नहीं कर रहा, यहाँ पे सिर्फ माइनस ले लेना है। किसी को प्रिंट करवा लेते हैं, रन किया, यहाँ पे enter value of a b and c, तो यहाँ पे कर लेते हैं, सेम वही कर लेते हैं जो हमारा यहाँ पे था, x square minus five x plus six. तो यहाँ पे एक्स का कोफिशिएंट क्या है वन, तो यहाँ पे ले लेते हैं वन, एंटर, बी का हो जाएगा माइनस फाइव क्योंकि माइनस फाइव एक्स है, और यहाँ पे सिक्स, एंटर। तो देख सकते हो roots are real and unequal, और वैल्यू हो गया थ्री टू, जो कि हमारा यहाँ पे आ रहा था। ठीक है, टू थ्री या थ्री टू बोल सकते हो। फिर से रन करवाते हैं, यहाँ पे कर लेते हैं वन, यहाँ पे कर लिया माइनस सिक्स और एक कर लेते हैं नाइन। इस केस में थ्री थ्री आएगा। तो देख सकते हो roots are real and equal. और एक और कर लेते हैं इमेजिनरी वाला, तो उस केस में हमें रिटर्न होगा सिंपली roots आर इमेजिनरी। तो इस केस में आप यहाँ पे कर सकते हो फोर, यहाँ पे कर सकते हो टू और यहाँ पे कर सकते हो सिक्स। तो इससे क्या होगा, ये हो गया आपका ए का वैल्यू, बी का वैल्यू, सी का वैल्यू। यहाँ पे यदि डिस्क्रिमिनेंट निकालोगे तो इस केस में आपको इमेजिनरी मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे डिस्क्रिमिनेंट का वैल्यू लेस देन जीरो होगा, B square minus four A C, तो वो नेगेटिव में चला जाएगा। तो यहाँ पे देखते हैं, तो देख सकते हो roots आर इमेजिनरी। तो इस तरह आप Quadratic Equation का roots निकाल सकते हो। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको जरूर अच्छी लगी होगी। यदि अच्छी लगी होगी तो चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना, ताकि जैसे मैं वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। Thank you, happy learning.